TheBiharMail में आप सभी का स्वागत। अपनी कविताओं के साथ मैं आर्य भारत। मेरी पहली कविता है Tom Cruise की प्रेमिकाओं। Tom Cruise की प्रेमिकाओं के बेशकीमती जुल्फ़ों में उंगलियां फिराता दफ्तर का बाबू, पलकें चूमता कालीज का पार्थ, कलाइयों पर घड़ियां बांधता नादान आशिक, उन पर कविता लिखता मैं। Tom Cruise की प्रेमिकाओं के बेशकीमती जुल्फ़ों में उंगलियां फिराता दफ्तर का बाबू, पलकें चूमता कालिज का पार्थ, कलाइयों पर घड़ियां बांधता नादान आशिक, उन पर कविता लिखता मैं। आखिर क्यों नहीं जानते कि उनके रेशमी बालों से कटी हैं अनगिनत उंगलियां, पलकों पर जले हैं लाखों होंठ, घड़ियों ने वक्त के साथ बताया है उन्हें अपना अतीत, घोषित किया है पुराना और मजबूर किया है मुझको अंगुलीमाल, भस्मासुर, जयचंद जैसे पुरुष रूपकों से खुद को संबोधित कराने के लिए। सचमुच अब तुम पुरुष के समकक्ष हो Tom Cruise की प्रेमिकाओं। दूसरी कविता है फ़ोन। ये एक प्रेम कविता है और जिस तरीके से हमारे जीवन में फ़ोन है उसको लेकर के रची गई है। फ़ोन, हमारे बीच प्यार नहीं फ़ोन है। फ़ोन जिसके वैज्ञानिकी तिलिस्म से हर रात उलझ जाते हैं हमारे रेशमी बातों के महीन धागे। खुल जाती है मन के मस्जिद में कहीं खय्याम की मधुशाला, सुलग जाता है धमनियों और शिराओं में चाहत का चंदनवन। फ़ोन जिसके कैनवास पर तुम्हारी उंगलियां थिरकती हैं जैसे कोई किशोरी सीख रही हो कथक का कौमार्य, जिसके कैनवास पर मेरी कूचियों से भरा जाता है तुम्हारी मोनालिसा जैसी तस्वीर में कलकत्ता का सिंदूर, जिसके कैनवास पर खेला जाता है युगल एकल का विंबलडन, जिसके कैनवास पर तालियों के शोर में छिप जाता है कालिदास का मेघदूत, बिक जाता है मल्लिका का अभिनय। हम मिलते हैं, हम रोज मिलते हैं व्हाट्सअप वंशीवट के नीचे कृष्ण राधा की तरह। हम मिलते हैं, हम रोज मिलते हैं व्हाट्सअप वंशीवट के नीचे कृष्ण राधा की तरह। हालांकि कृष्ण को बंसी बजाने नहीं आता, वो आता है गिटार लेकर और छेड़ता है धुन जिससे आल्पस की खूबसूरती पिघल कर बन जाती है मानसरोवर। हालांकि कृष्ण को बंसी बजाने नहीं आता, वो आता है गिटार लेकर और छेड़ता है धुन जिससे आल्पस की खूबसूरती पिघल कर बन जाती है मानसरोवर, जिसमें उतरती है राधा और भर लेती है अपने रुई जैसे रोओं के फाहों में मन भर मोती। हम मिलते हैं दो ध्रुवों से दूर किसी उपग्रह पर और बिछड़ते हैं प्रशांत सागर से भी गहरी नींद में। हमारा मिलना मिलना है आभासी सरस्वती नदी के वास्तविक साक्ष्य जैसा और बिछड़ना वास्तविक बिंब का आभासी प्रतिबिंब से। क्या हमें मिलना नहीं आता? आता है, जैसे गूंगे को आता है गायन का हुनर, अंधे को आता है रंगों की पहचान और अपाहिज को ओलंपिक में प्रतिभाग का मौका।
क्या हमें मिलना नहीं आता? आता है जैसे गूंगे को आता है गायन का हुनर, अंधे को आता है रंगों की पहचान और अपाहिज को ओलंपिक में प्रतिभाग का मौका। इन तमाम हुनरों के बावजूद हम मिलते हैं एक दूसरे से नवजात की तरह, शहर के किसी पार्क में नहीं बल्कि फ़ोन के इनबॉक्स में, जहां शब्द भावों के साथ व्यभिचार कर सर्जना के वातावरण में घोल देता है, निरोध निर्माता कंपनियों का काला धुआं कर देता है प्रेम को प्रदूषित, या यूं कहूं कि प्यार प्यार न होकर हो जाता है एक शब्द सेतु जिस पर एक सुबह लौटती है बारात, तुम्हारी शुचिता के सत्य से अनभिज्ञ उस एक युवराज के साथ जिसने एक रात के युद्ध में तुम्हें हराया है और दूसरी रात तुम पर पूरा अधिकार प्राप्त करना चाहता है। हम मिलते हैं एक दूसरे से नवजात की तरह शहर के किसी पार्क में नहीं बल्कि फ़ोन के इनबॉक्स में, जहां शब्द भावों के साथ व्यभिचार कर सर्जना के वातावरण में घोल देता है, निरोध निर्माता कंपनियों का काला धुआं कर देता है प्रेम को प्रदूषित, या यूं कहूं कि प्यार प्यार न होकर हो जाता है एक शब्द सेतु जिस पर एक सुबह लौटती है बारात, तुम्हारी शुचिता के सत्य से अनभिज्ञ उस एक युवराज के साथ जिसने एक रात के युद्ध में तुम्हें हराया है और दूसरी रात तुम पर पूरा अधिकार प्राप्त करना चाहता है। सिर्फ दो रात, हाँ, क्योंकि उसने तुमसे फ़ोन के कैनवास पर नहीं धरती, हाँ, क्योंकि उसने तुमसे फ़ोन के कैनवास पर नहीं धरती के अभिशापित टुकड़े पर शोक गानों के मध्य मंत्रों की उपस्थिति में तुम्हारे मांग के बीच कोई लाल खनिज लगा तुम्हें पूरा सुहागन बना दिया है। बस इसीलिए मैं तुमसे प्यार करना चाहता हूँ, फ़ोन नहीं। आखिरी कविता है पॉर्न। पॉर्न। आकाश के वायवीय मार्ग से तरंगों के इंद्रजाल का फोन के फलक पर फैलते ही हथेलियों के मध्य से लक्ष्मी सरस्वती का वासस्थान और प्रस्तुत होता है पॉर्न, जहां मिलता है सभ्यता संस्कृति के सभी मानद ग्रंथों में प्रयुक्त भाषा को निर्मित करने वाले उपक्रमों के साक्ष्य दिखता है अ आ इ उ ओ अ से वर्ण निर्माण, लिपि निर्माण की मादक प्रक्रिया, और समझ में आता है कि सुख या दुख के क्षणों में नहीं अपितु आनंद के क्षणों में हुई होगी ध्वनि की खोज। जहां मौजूद है इंद्र का अहिल्या के साथ छल, पांचाली का पंचमुखी प्रणय, मेनका का देह व्यापार, गोपियों का कामुक कौतूहल, जहां सूर्य की अनुभूति में जल रहा कुंती का कौमार्य, पिघल रहा अधेड़ दुष्यंत के आगोश में किशोरी शकुंतला का चित्त, निगल रहा उर्वशी के कलश से पुरुरवा ऐश्वर्य का अमृत, जहां कामदेव विभिन्न मुद्राओं में रति के साथ कर रहा कामसूत्र का परालौकिक पाठ, जहां गुलामों का शारीरिक गठन, श्वेत अश्वेत का नस्लीय समागम क्रांति के क्रोध को उत्तेजित कर रहा और चंगेज खान के हरमों का हुस्न बेपर्दा हो समलैंगिकता की आवाज़ को मुखर। ऐसे में मुझे ध्वनियों, लिपियों, भाषाओं, कल्पनाओं, कथानकों तथा यथार्थ को अद्भुत रूप से समायोजित करता साहित्यिक चरमोत्कर्ष लगता है पौर्ण। शुक्रिया, आपने ये कविताएं सुनी। इसे शेयर करिए और अन्य लोगों तक भी पहुंचाइए। धन्यवाद।